हम इस समय मौजूद हैं शंभू बॉर्डर पर और ठीक हमारे साथ हैं भारतीय किसान यूनियन शहीद भगत सिंह के अध्यक्ष अमरजीत सिंह जी। अमरजीत जी, कल हरियाणा पुलिस ने एक अलर्ट जारी किया और उसमें उन्होंने कहा कि वो युवा किसान जो कि बॉर्डर पर उपद्रव मचा रहे हैं, जो पुलिस को पत्थर मार रहे हैं, पुलिस के बैरिकेड तोड़ रहे हैं, सरकारी संपत्ति को नुकसान पहुंचा रहे हैं, ऐसे युवाओं के खिलाफ जो है वो कार्रवाई की जाएगी। क्या कहना है इसको लेकर?
देखिए, ना युवाओं ने किसी ने भी पत्थरबाजी की है, ना कोई सरकारी संपत्ति को नुकसान सरकार ने पहुंचाया है। किसी भी किसान ने किसी भी सरकारी संपत्ति को कोई नुकसान नहीं किया है। ठीक है, सरकार दबाव बढ़ाना चाहती है। पहले भी इन्होंने एनएसए जैसे कानून लगाने की कोशिश की है, धाराएं लगाने की कोशिश की है, ज़मीनें कुर्क करने की कोशिश की, दबाने की कोशिश कर रही है। लेकिन सरकार जितनी देरी करेगी हमारी मांगे मानने में, उतना ज़्यादा सरकार को उल्ट पड़ेगा। और जो ये अनाब शनाब अधिकारी बक रहे हैं, कौन सा अधिकार है कि हमारे वो पासपोर्ट रद्द कर देंगे? कौन सी अथॉरिटी है उनके पास कि वो हमारे वीजे रद्द कर देंगे? बेबुनियाद बातें कर रहे हैं, इनको इनका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। पहले तो हम उन अफसर साहबानों को बोल देना चाहते हैं आपके माध्यम से, जो ये बेतुकी बातें कर रहे हैं, बेवजह बयान दे रहे हैं। दूसरी बात, हम लगे हुए हैं पिछले लंबे समय से आंदोलन में। सरकार जमीनें कुर्क करे, एनएसए लगाए, पासपोर्ट रद्द करे और हमारे वीजे रद्द करे, इस बात से हमें कोई किसी तरह की समस्या नहीं है। हमारा आंदोलन दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की की तरफ है, सफलता की तरफ है और बढ़ रहा है। और आने वाले समय में सरकार को और जो ये इन्होंने बोल बोले, एनएसए बोला वापस लेना पड़ा, कुर्की वाला लगाया वो भी वापस लेना पड़ा। ऐसे ही पहले पिछले आंदोलन के अंदर पचवंजा से लेकर साठ हजार लोगों के ऊपर मुकदमे दर्ज किए, खासकर मेरी टीम के ऊपर भी थे, मेरे ऊपर भी बवंजा मुकदमे दर्ज है, तीन सौ दो लगाई, तीन सौ सात लगाई, सताई। इन चीज़ों से कोई फर्क नहीं पड़ता। जो आंदोलन के साथ जुड़े हुए लोग हैं वो पिछले लंबे समय से मेंटली प्रिपेयर हैं भी सरकार हमारे साथ क्या कर सकती है, नहीं कर सकती है। लेकिन ये सब सहने के बावजूद हमारे लोगों को पता है कि हम आंदोलन लड़ क्यों रहे हैं। विचार है हमारे आंदोलन के पीछे, हमारे आंदोलन के पीछे वजह है। वजह क्या है? देश की तरक्की की तरफ, देश की दशा और दिशा को बदलने का इस आंदोलन की जो हमारी लड़ाई है।
लेकिन आपको नहीं लगता कि जो सरकार कर रही है, यूथ जो है वो कहीं ना कहीं इससे कम होगा शंभू बॉर्डर पर? कल सरकार ने जो है ये घोषणा करी, आपको लगता है कि आज यूथ कम है?
बिल्कुल नहीं। जब हम यूथ को बुलाएंगे, चाहे वो इक्कीस तारीख है, चाहे वो तेरह तारीख थी, लाखों के इकट्ठ थे यहाँ पर। और सरकार ने कौन सा काम नहीं किया? तेरह से पहले और इक्कीस से पहले पैरा मिलिट्री फोर्स लगाकर हर गांव के अंदर फ्लैग मार्च करने का काम किया। एसपी साहब ने बड़े दबके मारे, प्रशासन ने बड़े दबके मारे, सीआईडी वालों ने यहाँ पर अपना दिन रात जोर लगाया, एनआईए वालों ने जोर लगाया, कोई कमी नजर आई? देखना जिस दिन बुलाएंगे उससे भी ज़्यादा संख्या के अंदर तेरह तारीख को आए और इक्कीस तारीख को उससे चौदह को और बढ़कर आए और इक्कीस तारीख को तो कई गुना लोग बढ़कर आए। ये लोगों का विचार है, उन लोगों को पता है अगर हम ये लड़ाई हार गए तो दोबारा हम जीत नहीं पाएंगे। जो आर्थिक तंगी की लड़ाई है, आर्थिक लड़ाई है, उसके लिए हम हर तरह का कष्ट सहने के लिए तैयार हैं, तशद्दुद सहने के लिए तैयार हैं।
अब
हाँ, बशर्ते सरकार क्या करना चाहती है, वो गोली चलाकर उसने देख लिया है, लाठीचार्ज कर कर उसने देख लिया है, ट्रैक्टर तोड़कर उसने देख लिया है, बोरियों के अंदर ले जाकर टांगें तोड़ दी गई हैं नौजवानों की, वो उसने कर कर देख लिया है। और भी कोई दिल के अंदर इच्छा सरकार के अंदर है वो कर ले, बैरिगेट साइड में कर कर देख ले, गोली वालों को साइड में पैरा मिलिट्री फोर्स सत्तर हजार पैरा मिलिट्री फोर्स लगाने के बावजूद भी यहाँ कॉल की तरफ लोगों का ध्यान है। हमने कॉल दी और यहाँ पर पहले से तीन डेटें मैं दे रहा हूँ, आप रिकॉर्ड ले लें सीआईडी वालों से, तीन बार लोग बढ़कर आए हैं और जब ज-, अगर तीसरी चौथी बार फिर बुलाएंगे उससे कहीं ज़्यादा।
यानी दिल्ली पक्का जाएंगे।
दिल्ली का भी जो हमारा प्रोग्राम है, सरकार गोली पैरामिलिट्री फोर्स लगाई हुई है, जब हम लगेगा ये ताकत, हम ताकत में होंगे फिर चलेंगे, उठेंगे चलेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल यूथ है। भाई साहब, सरकार ने जिस तरीके से पासपोर्ट रद्द करने की बात की है, यूथ का मनोबल नहीं टूटेगा? आज जो है वो यूथ की कमी दिख रही है आपको?
देखिए, ये बड़ा बचकाना सा स्टेटमेंट है। पहले तो सरकार ये बताए कि पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान कौन कर रहा है। हम तो नहीं कर रहे, सरकार ही कर रही है। ये रोड किसने ब्लॉक की है? सरकार। पहले तो सरकार, हरियाणा सरकार प- पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट में ये बताए कि जो प्रितपाल है उसको चोटें कैसे लगी हैं।
ट्रैक्टर कितने आए बताना।
दूसरी बात, वीज़ा अनिल विज जी नहीं लगाते हैं, जो वीज़ा लगता है वो विदेशी एम्बेसी लगाती है। वहाँ पर शायद अनिल विज जी का अगर ट्रैक रिकॉर्ड देख लिया जाए, उनको जाने भी ना दे बगैर अपॉइंटमेंट के। दूसरी तीसरी बात, जब ये कपड़े फाड़ के अम्बाले की सड़कों पे बैठते थे तब भूल गए? मतलब
वीजा वीजा रद्द कर दे, पासपोर्ट रद्द कर दे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
और यार मैं कह रहा हूँ, मेरी बात सुनो, हमारी लड़ाई किस चीज़ की है? हमारी लड़ाई ये है कि हमारा यूथ विदेशों में भाग के जा रहा है, उनकी समस्या तो इनसे संभली नहीं जा रही। अनएम्प्लॉयमेंट हरियाणा कहाँ पे जा रहा है?
रोजगार इनको दिया नहीं जा रहा है। हमारी तो कोशिश है कि हमारे युवा विदेशों में ना जाएं, उनको कैसे रोकेंगे अगर खेती लाभदायक होएगी? अगर खेती लाभदायक होगी, हमारे बच्चों को वहाँ पर जाके क्या ज़रूरत है दिहाड़ी करने की? मसला तो यही है ना कि हम अपने बच्चों को रोकना है। हम हम तो कहते हैं अच्छी बात है, हमारे लड़कों के मत बनने दो पासपोर्ट, यहाँ रहेंगे, एमएसपी दे दो, हम खेत देश की तरक्की में योगदान डालेंगे।
फिलहाल यहाँ पक्के मोर्चे लगने शुरू हो गए, एसी वाले जो हैं वो लोगों ने ट्रैक्टर कन्वर्ट कर दिए, घरों में कन्वर्ट कर दिया। यहीं यहीं पर सिंघू बॉर्डर बनने वाला है।
देखिए, ये तो सरकार ने डिसाइड करना है। सिंघू क्या था, वहाँ पर भी तो बैरिकेड लगा के रोका था, ठीक है। अब इसको आप सिंघू समझ लीजिए, इसको आप टिकरी समझ लीजिए, बात तो ये है कि सरकार टेबल पे आके बैठे, वो आई भी है, ठीक है। वो अपने कुछ जो पूंजीपति मित्र हैं उनको मतलब उनका मुनाफा कम हो जाए वो ये नहीं चाहते। हम चाह रहे हैं कि किसानों को जो उनकी बनता हक है वो मिले, ठीक है। केवल
दिल्ली दिल्ली नहीं जाने दिया तो यहीं मोर्चा लगाएंगे।
तो अभी क्या दिल्ली यहाँ से अगर किसी ने यहाँ से जाना हो उसके लिए शंभू और सिंघू में क्या अंतर है? किसी ने राजपुरा किसी ने राजपुरा से जाना हो, ठीक है, तो उसके लिए क्या अंतर है?
कोई फर्क कोई फर्क नहीं है।
कोई फ़र्क नहीं है ना।
तो बिल्कुल ये हमारे साथ किसान नेता थे जो हमें बता रहे थे किस तरीके से अगर सरकार पासपोर्ट और वीज़ा रद्द करती है तो कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। हालांकि यहाँ पर इनका ये भी कहना है कि सिर्फ एक कॉल पर युवा जो नेता हैं, युवा किसान हैं, वो यहाँ पर आ जाएंगे और किसी भी सूरत में सरकार की ये जो धमकी है इससे ये लोग डरने वाले नहीं हैं। अम्बाला से कमलप्रीत सब्रवाल।